नमस्कार, मैं हूं प्रिया। Patna की खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की 11 फटाफट खबरों को। Patna Metro की तेज होगी रफ्तार। राजधानी Patna वासियों को मेट्रो की सुविधा मुहैया करवाने का बिहार सरकार का सपना जल्द ही साकार होने वाला है। कोविड 19 के कारण वैसे ही इसमें बहुत देरी हो चुकी है, लेकिन अब ये कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द मेट्रो निर्माण के काम को पूरा कर लिया जाए। यही कारण है कि Bihar chamber of commerce and industries में व्यवसायियों के साथ आयोजित बैठक में Patna प्रमंडल के आयुक्त सह भवन निर्माण विभाग के सचिव कुमार रवि, जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और सीनियर एसपी एमएलसी ढिल्लों ने बताया कि Patna Metro की चाल तेज होने के साथ ही शहर को सुरक्षित करने के लिए सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। विभिन्न क्षेत्रों के अवरोधों को दूर कर सुविधाओं में वृद्धि की जाएगी। Patna में होगी राज्य स्तरीय भारोत्तोलन प्रतियोगिता। आने वाले दिनों में राजधानी Patna में राज्य स्तरीय भारोत्तोलन प्रतियोगिता का आयोजन होने वाला है। इस महीने की 14 से 16 मार्च तक भारोत्तोलन प्रशिक्षण केंद्र में सूबे के 23 जिलों के प्रतिभागी शिरकत करेंगे। आयोजन भारोत्तोलन के अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कोच Rajendra Prasad की देखरेख में होगा। इसको लेकर तैयारियां तेज हो गई हैं, यानी कि अब जल्द ही राजधानी के Patliputra Sports Complex में तीन दिनों तक भारोत्तोलन का दमखम देखने को मिलेगा। इस महीने 33 से बासठ सीएनजी स्टेशन बनकर हो जाएंगे तैयार। बिहारवासियों को जल्द ही सीएनजी स्टेशन के लिए दर दर भटकने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि स्टेशन की संख्या बिहार में लगातार बढ़ती जा रही है। उम्मीद है कि इस महीने तक 33 से बासठ सीएनजी स्टेशन लोगों के लिए बना दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार की राजधानी Patna सहित बिहार के कई शहरों में प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए बिहार सरकार और केंद्र सरकार कई परियोजनाओं पर अभी काम कर रही है। इसी कड़ी में अभी फिलहाल राजधानी Patna में तैंतीस सीएनजी स्टेशन है। वहीं अब जल्द ही आपको बिहार में तैंतीस सीएनजी स्टेशन से बढ़ाकर बासठ सीएनजी स्टेशन देखने को मिलेगा। Patna संग्रहालय में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। दार्शनिक स्थल के तौर पर यह भी बेहद प्रसिद्ध स्थल है। 1917 में स्थापित ये बिहार का पहला संग्रहालय है। यहाँ आपको 20 करोड़ साल पुराने वृक्ष का अवशेष भी देखने को मिलेगा। यहाँ देखने योग्य काफी चीजें मौजूद है, जिसमें बौद्ध, हिंदू, मौर्य, गुप्त काल से जुड़े विभिन्न चीजें सुरक्षित रखी गई हैं। इसके साथ ही यहाँ पर लोग ऐसे जादूगर के नाम भी जानते हैं जो काफी समय से अपने काम के लिए मशहूर रहे थे। Patna के Gyan Bhawan में लगा International Trade Fair. बीते दिन से राजधानी Patna के Gyan Bhawan में International Trade Fair की शुरुआत हो गई है। Gyan Bhawan में 10 दिवसीय International Trade Fair के पांचवें संस्करण का आयोजन चल रहा है, जिसमें भारत के कई राज्यों समेत दुनिया के 10 देशों से उद्यमी शामिल हुए हैं। रविवार को ट्रेड फेयर के तीसरे दिन होने की वजह से ट्रेड फेयर में लोगों की भीड़ नजर आई। ट्रेड फेयर में प्रवेश करते ही लोगों का ध्यान अनायास तुर्की के काउंटर पर खींचा जा रहा था। तुर्की से आए हुए तुर्की के उद्यमी अपने यहाँ के स्पेशल तुर्की के सिरामिक हैंडमेड के उत्पाद के स्टॉल लगाए हुए देखे गए।
Patna में ट्रक बना दो लोगों के लिए काल। राजधानी Patna की सड़कों पर आए दिन कोई ना कोई बड़ा सड़क हादसा देखने को मिल जाता है। इसी कड़ी में बीते दिन भी Patna में एक बड़ा सड़क हादसा हुआ। ट्रक ने चार लोगों को रौंद दिया, दो महिलाओं की जान जा चुकी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये घटना बिहटा थाना क्षेत्र स्थित बिहटा ओवरब्रिज के पास की है। स्थानीय लोगों के अनुसार हादसे में दो अन्य लोग भी घायल हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। हालांकि दोनों की हालत नाजुक बताई गई है। आपको बता दें, ये पहला मौका नहीं है जब राजधानी Patna में इस तरीके का भीषण सड़क हादसा हुआ हो। इससे पहले भी कई बार ऐसा देखा जा चुका है। Patna के धोबी घाट पर पहुंचे तेजस्वी उप मुख्यमंत्री पर लगाए कई आरोप। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बीते दिन राजधानी Patna के धोबी घाट पहुंचे, जहां पर उन्होंने बिहार सरकार पर जमकर निशाना साधा, जिसके तहत ही उन्होंने कहा कि लालू यादव बसाने का काम करते थे, लेकिन नीतीश कुमार उजाड़ने का काम कर रही है। वहीं तेजस्वी यादव ने इस पर बिहार के डिप्टी सीएम रेणु देवी पर भी हमला बोला है। उन्होंने डिप्टी सीएम रेणु देवी पर आरोप लगाया कि धोबी घाट पर सरकारी जमीन को बिहार की डिप्टी सीएम रेणु देवी ने अवैध तरीके से हड़प लिया है और इस पर बाउंड्री करा ली है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Patna के बेली रोड के किनारे बने धोबी घाट को तोड़ने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जिसके बाद से ही वहां मौजूद सभी धोबियों ने आंदोलन का आगाज कर दिया है। Patna विश्वविद्यालय में Student Placement Process हुआ पूरा। बीते दिनों ही Patna विश्वविद्यालय में Student Placement Process पूरा हो गया। इस दौरान उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक ने संस्थान के कुल 18 स्नातक वर्ग के छात्र छात्राओं का चयन किया है। इसमें से 18 लोगों का प्लेसमेंट प्रोसेस यानी कि पूरा हो चुका है। इन सभी को उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक अब काम की ट्रेनिंग देगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्लेसमेंट ड्राइव में स्टूडेंट्स ने trainee sales executive general, banking trainee relationship officer, micro banking individual loan के लिए रजिस्टर किया था। पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किया संत शिरोमणि बाबा गाडगे की मूर्ति का अनावरण। बीते दिन पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने Patna सिटी के मंगल तालाब स्थित धोबी घाट प्रांगण में अखिल भारतीय धोबी महासभा द्वारा धोबी समाज के पुरोधा संत शिरोमणि बाबा गाडगे की जयंती पर रविवार को उनकी मूर्ति का अनावरण किया है। अनावरण करते हुए सांसद रविशंकर प्रसाद ने कहा कि संत शिरोमणि बाबा गाडगे जी महाराज एक व्यक्ति ही नहीं बल्कि समाज थे। उन्होंने देश में स्वच्छता का जो अलख जगाया है उसे जन जन तक पहुंचाना ही बाबा गाडगे जी महाराज का मकसद था। राजधानी Patna में जारी है कोविड 19 में गिरावट के मामले। बिहार में कोविड 19 मरीजों की संख्या में लगातार गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 28 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद ही बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 188 पर पहुंच गई है। वहीं राजधानी Patna की बात करें तो Patna में दो मामलों की पुष्टि हुई। इसके अलावा बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख दस हजार छह सौ पंद्रह सैंपल की जाँच की गई। वहीं इस दौरान तैंतालीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या है भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 22 कैरेट के लिए आज प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार चार सौ पचास रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार आठ सौ पचास रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सड़सठ हजार दो सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम चौदह डिग्री, डिग्री सेल्सियस है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna की सड़कों पर मैनहोल की समस्या है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।